Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बिना एप्लीकेशन को यूज़ किए बैकग्राउंड चेंज कैसे कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, आप लोग बिना किसी एप्लीकेशन को यूज़ किए किसी भी फ़ोटोज़ का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, उसको एडिट भी कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आप लोग नहीं जानते हैं बिना एप्लीकेशन को यूज़ किए किसी भी फ़ोटोज़ का बैकग्राउंड कैसे चेंज कर सकते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो को बिना स्किप के वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको अपने फ़ोटोज़ का बैकग्राउंड चेंज करके दिखाएंगे बिना एप्लीकेशन को यूज़ किए। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, comment करें। और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो चले दोस्तों बिना टाइम गवाए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे ही आप अपने मोबाइल में क्रोम एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। और दोस्तों अब आपको इसमें यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सर्च बार का, ये वाला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर सर्च बार वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और दोस्तों आपको सर्च बार में टाइप करना है रिमूव बीजी, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पर रिमूव बीजी टाइप करते हो तो दोस्तों आपको ये सर्च करना है और सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। और दोस्तों आपको यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा रिमूव इमेज बैकग्राउंड। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। और दोस्तों अब आपको स्क्रॉल डाउन करना है कुछ इस तरीके से। और दोस्तों इसमें आपको नीचे काफ़ी सारे इमेजेस देखने को मिलेंगे, आप देख सकते हो, ठीक है। और दोस्तों अब आपको फोटो का बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अपलोड इमेज का। तो दोस्तों सिंपली आपको क्या करना है, अपलोड इमेज पर आपको क्लिक करना है। और दोस्तों आपके मोबाइल की फोटोज़ गैलरी यहाँ पर ओपन हो जाएगी और आपके मोबाइल में जितने भी फोटोज़ हो गए यहाँ पर सभी आपको शो हो जाएंगे, ठीक है। मेरे मोबाइल की भी फोटोज़ गैलरी यहाँ पर दोस्तों ओपन हो चुकी है। और दोस्तों अब आपको जिस फोटो का यहाँ पर बैकग्राउंड चेंज करना है, जिस फोटो को एडिट करना है, उस फोटो को आपको सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर अपना एक फोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ और दोस्तों डन पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही डन पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अपलोडिंग इमेज। तो दोस्तों यहाँ पर आपने जिस फोटो को लिया है वो यहाँ पर अपलोड हो रहा है। तो दोस्तों आपको 10-15 सेकंड यहाँ पर वेट करना है। और देखिए दोस्तों मेरे फोटोज़ का यहाँ पर बैकग्राउंड चेंज हो चुका है, आपको दिखाई दे रहा होगा। और दोस्तों मैं आपको अपना ओरिजिनल वाला फोटो भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मेरा ओरिजिनल फोटो कुछ इस तरीके से है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर मेरे जो फोटोज़ का बैकग्राउंड है वो चेंज हो चुका है। आप यहाँ से इस फोटो को डाउनलोड भी कर सकते हैं। डाउनलोड करने का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप डाउनलोड ईजिली कर सकते हैं।
और दोस्तों यहाँ पर अब आपको क्या करना है, एडिट का ऑप्शन आपको मिलेगा। तो दोस्तों सिंपली आपको एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो दोस्तों यहाँ पर आपको काफ़ी सारे बैकग्राउंड मिलेंगे, आपको ब्लर बैकग्राउंड मिलेंगे और दोस्तों अपलोड बैकग्राउंड का ऑप्शन भी आपको मिलेगा। आप अपनी गैलरी से कोई भी फोटो लेकर उसका भी बैकग्राउंड यहाँ पर बना सकते हैं। आपको कलर बैकग्राउंड भी यहाँ पर मिलेगा। तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले यहाँ पर ब्लर बैकग्राउंड आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा वेट कीजिए, ये देखिए ब्लर बैकग्राउंड आप देख सकते हो। फिर दोस्तों मैं यहाँ पर फोटोज़ वाला बैकग्राउंड ले लेता हूँ जो यहाँ पर है वॉलपेपर्स वाला। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। कलर वाले बैकग्राउंड है इस तरीके से यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे कलर आपको मिलेंगे। आप यहाँ से कलर वाला बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ से बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। और ऊपर सेव का बटन है, ये कोने में ऊपर आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप बैकग्राउंड चेंज करके फोटो को सेव कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों इस प्रकार से आप लोग बिना एप्लीकेशन को यूज़ किए अपने फ़ोटोज़ का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, उसको एडिट कर सकते हैं। काफ़ी ईजी है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और comment करें। और दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। Thank you दोस्तों।